जब तक नियुक्ति नहीं देगा हम यहाँ से जाएंगे ही नहीं। चाहे हेमंत सरकार को बुला दीजिए और जहर दे दीजिए जितने भी सारे student हैं यहाँ पर सबको। हम क्या करें, मेरा तो एज भी खत्म हो जा रहा है। अगर वो नया नियुक्ति मिलाते हैं तो उसके लिए भी हम लोग नहीं भर पाएंगे। क्या वो पाँच साल हमको देंगे फिर से?
मैंने बच्चा को पढ़ाया है, चना बादाम आइसक्रीम बेच बेच करके पढ़ाया है। कैसे पढ़ाया हम जानते। हमारा दर्द को सुने, हमारा दर्द को नहीं सुनेगा तो हम इसी जगह बिल्कुल आत्महत्या करके घर जाएंगे।
की करिए, रेलवे भी रद्द कर देलको, जेपीएससी भी रद्द कर देलको और हम इनके जो पाँच साल से लटका के रख लिए हम तो झेलिए रहलिए और सब student सब झेल रहलथिन हँ। अब ना हम इन रोड पे आ गेलिए, कुछ दिखाइए ना पड़ रहा सुसाइड करे के अलावा।
गणतंत्र दिवस के दिन जहां हर तरफ उल्लास है, वहीं jharkhand के युवा इस बात को लेकर परेशान है कि मुख्यमंत्री hemant soren ऐसा निर्णय कैसे ले सकते हैं। एक तो जेपीएससी का एग्जाम का फैसला हो गया कि पीटी रद्द हो गया, फिर से वहां पे अब निकलेगा रिजल्ट और छात्रों का। उसके बीच पंचायत सचिव का ये हाल है। पंचायत सचिव के छात्र पिछले पाँच सालों से इसी इंतजार में थे कि अब होगा ज्वाइनिंग, कल होगा ज्वाइनिंग। इधर एनटीपीसी भी रद्द हो गया। सबसे ज़्यादा नियुक्ति वर्ष में नियुक्तियां छीन ली गई नियुक्ति देने के जगह। आप लोग आज जिलेबी उलेबी नहीं खाए, छब्बीस जनवरी है तो वहाँ
जिलेबी का मिलता हम इनके पाँच साल से इतना लटका करके रख देवल गेल है। आ पाँच साल से ई नियुक्ति पत्र के इंतजार कर रहलिए। रेलवे के नौकरी छोड़ करके आ गेलिए कि jharkhand me naukri करबै, लेकिन का जाने गेलिए कि हेमंत सरकार के इस सरकार के ऐसा नियत बनतो कि हम इनके रोड पे उतार देतो। इतना चा, चालीस के स्पीड से टाइपिंग कर रही है, इतना दिन इंतजार कर रही है, अब समझे में ना हो कि की करिए। रेलवे भी रद्द कर देलको, जेपीएससी भी रद्द कर देलको और हम इनके जो पाँच साल से लटका के रख लिए हम तो झेलिए रहलिए और सब student सब झेल रहलथिन हँ। अब ना हम इन रोड पे आ गेलिए, कुछ दिखाइए ना पड़ रहा सुसाइड करे के अलावा। समझे में ना हो। खुद हम हजारीबाग से आइयो, चार सौ रुपया भाड़ा खर्चा हो डेली आकर
धरना देवेला आवा ही वहाँ से
धरना दे ला लिया हूँ यहाँ से। घर घर के गार्जियन लोग निकाल दथुन, कहथुन कि जो तोरी नियुक्ति लेकर के आओ, सरकार नहीं सुन रहा तो इन धरना दभी तभी न सुनथुन। ओखरिन भी पूरा गोसा रहलथिन है, कह रहलथिन कि तो इनके नहीं सुनथुन तो हम इन सब परिवार सब आओ ही यहाँ पे धरना दे, भूखे हड़ताल पे बैठ जीबे। इतना मेहनत करके करलिए, पैसा एक एक रुपया जमा करके माई बाप पढ़ेलथिन है, ये खातिर पढ़ेलथिन है। इतना पढ़ करके और ये रोडवा में बैठे ला लिए हम इनके। तो इतना जो बच्चा लोग के फ्यूचर बर्बाद भेल है, सब लड़की लोग रो रहलथिन है। तो की करिए हम इनके, हम इनके पास कुछ विकल्प नहीं बचल हो, कुछ नहीं बचल हो, बस मरे के अलावा कोई विकल्प नहीं बचल हो। ऐसे सरकार से अनुरोध है कि हम इनके नियुक्ति जल्द से जल्द पूरा करथिन।
तो हिये मरेला हो का?
यह मरना ही है का यह रहबे करली मरिए रहली। आ सात दिन से पनिया भींग भींग के पूरा बुखार भी आ गलो और यह बुखारियो ठीके भे गलो। अब पता ना अब सुसाइड करे के अलावा कोई उपाय न खो, यह मरना ही हमरिन के।
क्या नाम हुआ मैडम आपका?
जी मेरा सर आरती कुमारी।
तो आप ससुराल में रह रहे हैं कि अभी मायके में?
जी ससुराल में रह रहे हैं। डेली हमसे पूछा जाता है कहाँ निकल रही हो, कहाँ जा रही हो, बस यही बोल के आते कि नियुक्ति लेना है माँ, जा रहे हैं, जॉब हो गया है पंचायत सचिव का, लेकिन हम लोग को सर नियुक्ति प्रमाण पत्र नहीं मिल रहा है। मेरिट लिस्ट हम लोग का अटका के रखे हुए हैं ये सरकार। इस सरकार के वजह से हमारा भविष्य अंधकार में डूबा हुआ है। हमारी एक छोटी सी बच्ची है, उसका भविष्य, हम एक लड़की को नौकरी मिलने से या एक परिवार में एक सदस्य को नौकरी मिलने से उससे कितने लोग प्रभावित होते हैं ये सरकार को शायद नहीं पता होगा। हमारे पे हमारा पूरा घर डिपेंड करता है। हमारे पति को उतना सैलरी नहीं मिलता है जिससे कि हमारा पूरा घर चल सके। इस नौकरी पे हमारा फ्यूचर, हमारी बच्ची का फ्यूचर सब कुछ अटका हुआ है। ये सरकार हमारी नियुक्ति दे, जल्द से जल्द नियुक्ति दे और हमारे फ्यूचर को ब्राइट करे।
आप मतलब सास ससुर को समझा के आती हैं, यहाँ कोई छोड़ने आता है आपको?
नहीं, अकेले आते हैं, अकेले आते हैं यहाँ हम, और डेली घर वापस जाते हैं तो यही पूछा जाता है घर में कि आज क्या हुआ। कुछ जवाब हमारे पास नहीं है। सरकार कुछ नहीं कर रही है हमारे लिए। पहले मायके में बोलते थे कि हाँ मम्मी, माँ को आश्वासन देते थे कि हाँ माँ हो जाएगा नौकरी, हाँ माँ नहीं हो जाएगा नौकरी। डेली हमें फ़ोन करके बोलती है। अभी भी आप देखिएगा तो थोड़ी देर पहले उनका कॉल आएगा क्या हो रहा है वहाँ पे। लेकिन गार्जियन को कितना, किस हद तक समझा सकते हैं हम लोग। अब हमारे पास सुसाइड करने के अलावा और कोई उपाय नहीं हुआ छोड़ा है इस सरकार ने। कोई भी हमें आश्वासन नहीं चाहिए, हमें नियुक्ति प्रमाण पत्र चाहिए, हमें हमारा मेरिट लिस्ट चाहिए। मेरिट लिस्ट जारी करे ये सरकार।
आप तो गार्जियन हैं, आप आए हैं यहाँ इन लोगों के सपोर्ट में धरना देने।
जी हम सपोर्ट में क्या आए हैं, मुख्यमंत्री महोदय से मेरा विनती है, मैंने बच्चा को पढ़ाया है, चना बादाम आइसक्रीम बेच बेच करके पढ़ाया है, कैसे पढ़ाया हम जानते हैं। हमारा दर्द को सुने, हमारा दर्द को नहीं सुनेगा तो हम इसी जगह बिल्कुल आत्महत्या करके घर जाएंगे। मेरा बच्चा घर की स्थिति देख करके पंजाब कमाने चला गया, पंजाब से कमाने चला गया। पढ़ने के वक्त अपन मम्मी से बड़ी टिपोरी करता था कि मम्मी तुम ठंडा खाना खिलाती हो, ठंडा ठंडा रोटी देती हो, एक एक दिन सब्जियां रोज दिन खिलाती हो। आज बेटा बेटा पंजाब में कैसे रहता है, मेरा बेटा पंजाब में कैसे रह रहा है। हम याद करते हैं तो रात भर नींद नहीं आता है। मुख्यमंत्री महोदय, मुख्यमंत्री महोदय, मेरा मेरा स्वीकार कीजिए, गलती जो भी हुआ होगा स्वीकार कीजिए, मेरा बेटा को बुला लीजिए। आपके पास विदेश में जो लोग फंसे रहते हैं, फोन करके आपको बोलते हैं तो तुरंत बुला लेते हैं।
अगर इसको दूसरे स्टेट में कोई बंधक बने रहते हैं, फोन होता है तुरंत बुलाते हैं, आप मेरे बच्चे को पंजाब से बुला दीजिए, सभी जिले को रिजल्ट जारी करके बुलाइए, मैं वैसे बेटे को मत बुलाइएगा ना तो कल भीख मांगना पड़ जाएगा। बार बार ये ठंडा में मेरा बच्चा कैसे सो रहा है, घर में टिपोरी करता था, आज वो कैसे
मतलब वो एग्जाम देने के बाद पंजाब चल गए।
जी हाँ, कहीं नियुक्ति नहीं होने की वजह से पंजाब चला गया सर। अब हम कैसे करें, कैसे हम करें, कहाँ हमें अपना दुखड़ा सुना दे।
आप बादाम और चना बेचते हैं,
मेरा नाम तरुण कुमार नाम पड़ेगा।
बादाम बेचते हैं आप।
बादाम बेच के, चना बेच करके, आइसक्रीम बेच करके बच्चे लोगों को पढ़ाए। अब आज ऐसी स्थिति है कि आज घर छोड़कर बाहर है।
कै गो बच्चा है आपको?
मेरा तीन बच्चे हैं,
कै गो यहाँ पर है?
हम तो अकेले आए हैं बच्चे, अब क्या करें, छोड़ करके तो आना पड़ा सहयोग के लिए।
आप भी रो रही हैं, आपका भी दुख बहुत है।
बहुत दुख है, बहुत ज़्यादा। क्या बताएं हम, मेरा शादी हो गया, रिजल्ट हुआ था तो बहुत खुश थे हम, सोचे थे कि रिजल्ट आएगा उसके बाद शादी करेंगे, लेकिन घर वाला का प्रेशर, समाज का प्रेशर के कारण हम शा-, शादी हो गया। शादी होने के बाद में मेरे मम्मी पापा, पापा तो नहीं रहे हैं, ससुर जी बहुत खुश थे इस रिजल्ट को लेकर के कि मैया इंतज़ार करो और कोई चीज़ मत तैयारी करो, यही करना। मेरे ससुर जी इतने अच्छे थे, बेटी से ज़्यादा मानते थे। अब बोले थे कि अभी कुछ नहीं करना है तुमको, इस रिजल्ट को इंतज़ार करो, आज देगा कल देगा लेकिन देगा। लेकिन देखिए दुर्भाग्य की बात है, मेरे ससुर जी टीचर थे, उन्हीं का पेंशन से घर चलता था। मेरे हस्बैंड भी कुछ नहीं करते हैं। मेरा यही रिजल्ट का आशा था और कोरोना की वजह से ससुर भी चले गए। अब सासू माँ बची हुई है, थोड़ा मोड़ा जो भी पेंशन आता है उससे घर चलता है, लेकिन क्या करें, ये सरकार हम लोग को नियुक्ति दे ही नहीं रहा है। हम यही आशा में बैठे हुए हैं, अब यही है कि जब तक नियुक्ति नहीं देगा हम यहाँ से जाएंगे ही नहीं। चाहे हेमंत सरकार को बुला दीजिए, आप जहर दे दीजिए जितने भी सारे student हैं यहाँ पर सबको। हम क्या करें, मेरा तो एज भी खत्म हो जा रहा है। अगर वो नया नियुक्ति मिलाते हैं तो उसके लिए भी हम लोग नहीं भर पाएंगे। क्या वो पाँच साल हमको देंगे फिर से? हाँ बताइए, हम क्या करें, कहाँ जाए, किसको अपना दुखड़ा सुनाए? हाँ समझ में नहीं आ रहा है कि हम क्या करें।
सिर्फ आधा पेंशन से घर चलता है।
हाँ, सासू माँ को हम खाना यहाँ दस बजे से चार बजे तक अलाउ है, लेकिन हम वहाँ खाना पीना बना करके आते हैं यहाँ पर साथ देने कि हम अगर एक जन नहीं आएंगे तो संख्या घट जाएगा करके सबका खाना पीना खिला करके फिर आते हैं। फिर यहाँ से जाते हैं, बना रखते हैं कि ये ये बना रखे मान लो आप लोग सब खा लीजिएगा, फिर जाते हैं उसके बाद बना के खिलाते हैं। लेकिन सरकार इतना दिन से हम लोग बैठे हैं, कोई ना मिलने आता है ना कोई पूछने आता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। सो अब आप ही लोग बताइए कि हम लोग क्या करेंगे, कहाँ।
hemant सोरेन अगर आपको सुन रहे होंगे तो आप उनसे क्या कहना चाहिए?
हम तो यही कहेंगे जितना जल्दी हो सके हम लोग पर न्याय करें। आज जो भी वो कार्मिक विभाग से निकाले हैं उसको वापस ले और हम लोग को ज्वाइनिंग दे दे, बस यही कहना चाह रही हूँ मैं।
आपको उम्मीद है कि अब धरना प्रदर्शन देने के बाद सरकार अपना संकल्प वापस ले?
क्यों नहीं सुनेगी? अगर ह-, हम लोग का सरकार है, आ, क्या कहते हैं, jharkhand वासी का सरकार है, आदिवासी सरकार है, मूलवासी सरकार है, यही नीति वो लाते हैं, तो हम लोग सब jharkhand वासी है, तो क्यों नहीं सुनेगी? अगर एक अच्छे, आ, सरकार है तो ज़रूर सुनेगी।
देखिए, ये बेरोजगार हैं और इनके हर के पास अपनी अपनी कहानी है। कोई सास ससुर से परमिशन लेकर आ रहा है धरना देने, कोई माँ बाप से, कोई दूर से आ रहा है। आप कहाँ कहाँ एग्जाम दिए हैं और अब तक कहाँ कहाँ हो पाया?
अभी तक तो एग्ज़ाम बहुत सारा दी हूँ, लेकिन एक उम्मीद यही पंचायत सचिव है। मेरे मेरे पापा भी नहीं हैं, मेरा भाई भी नहीं है, हम लोग चार बहन होते हैं। मैं सबसे बड़ी हूँ, सबका भरण पोषण मुझे ही करना है, सबकी जिम्मेवारी मेरे ऊपर है। मेरे अंकल सपोर्ट किया है, मेरे अंकल है जिसके थ्रू मैं आज यहाँ हूँ। हर दिन हर दिन रात वो इंतज़ार करते हैं मेरी भतीजी का कब रिजल्ट आएगा, ताकि ये अपनी जिम्मेवारियाँ संभाल सके। और सरकार की इस, इस बात को कहने से कितना इफेक्ट पड़ा है फैमिली पर, क्या वो जानते हैं? उनके कह देने से कितने लोग प्रभावित हुए हैं। मेरे, मैं भी इंतज़ार में हूँ कब मेरी ज्वाइनिंग होगी, ताकि मैं अपनी बहन लोग को सबको पढ़ाऊँ और आगे बढ़ाऊँ, अपनी माँ को देख सकूँ। क्या ये दुखड़ा को उनको नहीं दिखाई देता है कितने सा के, कैसे करके यहाँ तक पढ़ाई के। मेरे फादर 2008 में एक्सपायर कर गए, उसके बाद सारा जिम्मेवारी मेरे अंकल उठाए हैं। मैं कैसे कैसे करके वो हमको पढ़ाए, इसलिए ताकि मैं आगे कर सकूँ। इतना कौन संघर्ष करता है किसी के लिए। इसके बावजूद भी सरकार हम लोग की नियुक्ति नहीं दे रही है, तो क्या करें, क्या करें, कब तक इंतजार करें। पाँच साल बहुत होता है एक तपस्या, इतना तपस्या करने के बाद तो भगवान भी मिल जाते हैं, तो ये तो इंसान है, फिर क्यों नहीं आ रहे हैं यहाँ पे? हम लोग का दुखड़ा सुनने क्यों नहीं आ रहे हैं, एक बार मिलने तक नहीं आ रहे हैं यहाँ, क्यों? अगर क्या गलती की है हम लोग? एक पंचायत सचिव नियुक्ति पास किए, नियुक्ति के लिए ही तो न्याय मांग रहे हैं, क्या कर रहे हैं? उन, उनका तो सैलरी नहीं छीन रहे हैं हम लोग ना, हम लोग अपने लिए ना मांग रहे हैं। मैं उनसे आग्रह करती हूँ कि हमारी नियुक्ति जल्द से जल्द दें, ताकि हम लोग अपना घर चला सके, सबको देख सके, सारी जिम्मेवारियाँ पूरा कर सके।
शुक्रिया। देखिए, ये भीड़ इस बात को लेकर है, बेचैन है लोग कि सरकार आखिरकार फैसला ऐसा कैसे कर सकती है। जब तक इनको आश्वासन मिलता रहा पिछले दो सालों से, चाहे वो कांग्रेस के मंत्री या विधायक हो या जेएमएम के या स्वयं खुद मुख्यमंत्री हो, सबने कहा पॉजिटिव रिस्पांस लेंगे, पॉजिटिव रिस्पांस लेंगे। अब जो एक संकल्प जारी कर कह दिया गया कि पंचायत सचिव का जो नियुक्ति प्रक्रिया था वो रद्द हो गया, खत्म हो गया, अब इनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। अब कह रहे हैं कि जीना अगर नहीं है संभव तो मरेंगे, यहीं धरना स्थल पे ही मरेंगे। उम्मीद करता हूं कि सरकार इनकी दुख व्यथा को समझेगी और जल्द से जल्द अपना जो संकल्प है उसको वापस लेगी। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.